इस वीडियो में हम अध्याय 9 वीजी वेंजकों पर संक्रियाय के अंतागर्थ प्रसनावाली 19.1 के प्रस्त कमांग 2 के हल्कों दिखेंगे मेरा नाम है सद्धन अंद्रिस लहरे चलिए वीडियो सुरू करते हैं प्रस्त कमांग 2 क्या कहता है निन्म लिखित में प्रथम वेंजक से द्विती वेंजक को खटाईए ठीक है यहाँ पर हम इसको कैसे हल करेंगे उसको देखें दूसरा का ए हल डेस दूसरा का ए हल लिखोगे फिर ये डेस को लगाओगे उसके बाद यहाँ पर जो दिया है उसको लिखते हैं 8 x रीन 3 x बराबर अब देखो 8 में से 3 घटाओगे तो कितना आएगा 5 आएगा कितना आएगा 5 x यहाँ पर ध्यान दो दोनों संख्याओं में से जो बड़ी संख्या है वो कैसा है धनात्मक है इसलिए यहाँ पर जो अपनको आंसर प्राप्त हो रहा है वो धनात्मा प्राप्त होगा ठीक है यहाँ पर आपको double line खिचना है और यह आपका आंसर यहाँ पर complete होता है इसके बाद हम दूसरा का B वाला को दिखेंगे यहाँ पर simply आपको हर लिखना है टेस करना है और यह जो प्रस्ण दिया है उसको इस तरीके से आपको लिखना है पहला वाला जो वेंजग है उसको लिखोगे फिर उसके अर्डीन लगाओगे और फिर सेकन वाला वेंजग को लिखोगे धियान देने वाली बात क्या है सेकन वाला जो वेंजग है उसको पहले से ही रिन का चिन है ठ है ना तो हम क्या करेंगे उसको कोश्टक में रखेंगे इससे क्या होगा दिखो पहला वाला जो पद है वो बारा एक्स बारा एक्स ही रहेगा लेकिन सेकन वाला में क्या होगा रीन और ये वाला जो रीन है आपसे कुना हो जाएंगे और ये धन हो जाएगा क्या हो जाएगा धन हो जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा 4X ठीक है फिर इसको आप जोड़ो कि 12X और 4X को तो आपको मिलेगा 16X कितना मिल जाएगा 16X यहाँ पर ध्यान देने वाली बात क्या है यदि हमारा जो सेकन पद है यहाँ पर ध्यान देने वाली बात क्या है यदि हमारा जो सेकन पद है जिसको हमें घटाना है वह धनात्मक है कैसा है धनात्मक है तो हम रिन लगा के डारेट उसको लिख देंगे यहां पर कोष्टक की आप सकता नहीं है लेकिन यह दिस सेकन वाला जो पद है जिसको हम घटाने वाले है वो रिनात्मक है ठीक है? तो हम क्या करेंगे? यहां पर रिन्चिन के बाद कोष्टक लगाएंगे और फिर सेकन वाले पद को लिखेंगे ठीक है भाई? यादा रहे हैं चलिए अब हम दूसरा का सी वाला को देखते हैं ठीक है? हल लिखेंगे डेस करेंगे पहला वाला जो है वो सिंपल से दिया है अपनको रिन्चिन नौ एक्स क्या दिया है? रिन्चिन नौ एक्स अब इसके बाद सेकन वाला जो पद है वो क्या है? सिंपल सा एक्स है वतब कि धनात्मक है रिनात्मक नहीं है तो हम यहाँ पर सिंपली इसको इस तरीके से लिख लेंगे अब यहाँ पर बराबर कचिन लगाओगे अब ध्यान दो यहाँ पर दोनों के दोनों पद ही रिनात्मक है ठीक है? ऐसे इस सिती में दोनों आपस में जोड़ जाते है ठीक? क्या होता है? इस सित को याद रखीगा यदि दो पद है A और B इस तरीके से है रिन A रिन B ठीक है? तो ये आपस से जुड़ेंगे यदि दो पद इस तरीक से है मतब कि दोनों के दोनो धनात्मक है तो भी आपस से जुड़ेंगे दोनो रिनात्मक है तो भी आपस से जुड़ेंगे घटाने की प्रक्रिया कब होती है घटाने की प्रक्रिया तभी होता है जब एक धनात्मक हो और एक रिनात्मक हो ठीक है तो यहाँ पर दोनों के दोनों ही कैसे है रिनात्मक है इसलिए यहाँ पर जोडने की प्रक्रिया होगी ठीक है 9x और 1x आपस जुड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 10x हो जाएगा लेकिन ध्यान देने वाली बात क्या है जो आपको प्राप्त होगा वो माइनस प्राप्त होगा फिर से बता रहा हूँ यदि इस तरीके से आपको दो या दो से अधिक प्राप्त हो रहे हैं सिंपली हम दो पत की बात करेंगे ठीक है तो दो पत आपको प्राप्त हो रहे हैं यदि दोनों रिनात्मक हैं तो वो है इसलिए इसका योगफल नात्मक प्राप्त होगा ठीक है यहां पर सिंपर सहमें आंसर लिखेंगे इसके बाद हम देखते हैं दूसरा कर डी वाला को ठीक है इसके बाद किसको देखेंगे दूसरा कर डी वाला को तो दूसरा कर डी वाला में अपन को क्या दिया भाई दिया है RIN 5 X क्या दिया है पहला वाला जो पद हो क्या दिया है RIN 5 X इसमें से अपन को घटाना है किसको घटाओगे RIN 8 X को अब देखो जिसको हम घटाने वाले है जो सेकन पद हो कैसा है रिनात्मत है तो हम यहाँ पर कोष्टक लगा लेंगे और सेकन वाले को लिखेंगे देखो ये वाला जो रिन है ये जो पहला पद है उसका है ये वाला जो रिन है सेकन पद है उसका है ये वाला रिन किसका है इस प्रस्ण में अपन को पहला पद में से दूसरा पद को घटाने बोला है पहला वेंजक में से दूसरा वेंजक को घटाने बोला है तो उस घटाने का रीन है यह वाला है अब आगे बराबर कशी लगाओगे रीन पांच एक्स इसको इस तरी किस्ते लिखोगी ठीक है फिर उसके बद देखो रीन और रीन आपसे गुना होगा तो क्या हो जाएगा यह धन हो जाएगा ठीक है और फिर आठ एक्स अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात क्या है एक पद आपका रिनात्मक है दूसरा पद धनात्मक है ऐसे इस सिती में घटाने की प्रक्रिया होती है एक रिनात्मक हो दूसरा धनात्मक हो तो घटाने की प्रक्रिया होती है जो बड़ी संख्या है उसमें से छोटी संख्या को घटाया जाता है ठीक है? यहाँ पर देखो आठ बड़ा है पांच छोटा है तो आठ में से पांच को घटायेंगे तो कितना जाएगा? तीन एकस आजएगा ठीक है कितना X आ जाएगा तीन X अब ध्यान देने आली बात क्या है जो बड़ी संख्य है वो कैसा है धनात्मक है बड़ी संख्य है जब धनात्मक होती है तो जो आंसर आता है वो धनात्मक प्राप्त होता है ठीक है याद रहेगा अब हम देखेंगे दूसरा का E वाला को ठीक है दूसरा का E यहाँ पर हमें एक पद नहीं दिया है एक से अधिक पद दिया है ठीक है तो जब आपको एक से अधिक पद दिया रहेगा जैसे कि यहाँ पर देखो तीन पद है है ना यहाँ पर भी तीन पद है ऐसे मैं आप कोश्टको का प्रयोग करोगे ठीक है याद रहेगा चलो भई हर लिखते हैं टेस करेंगे एकस ग्याद दो रिन तीन एकस धन साथ इसमें से अपन को घटाना है रिन तीन एकस ग्याद दो रिन चार एकस रिन तो को अरे सौरी यहाँ पर तो दिखा नेरे बाबा है ना तो जूम आउट कर लेते हैं ऐसा ओके चलो ठीक है यह हो गया ठीक है यहाँ पर आपको बराबर का चिन लगाना है अब ध्यान दो यह जो पहला वाला कोश्टक है इसके सामने में कोई चिन नहीं ठीक है तो इस कोश्टक को जब हटाएंगे तो यहाँ पर अंदर में जो धनात्मक है वो धनात्मक ही रहेगा जो रिनात्मक है वो रिनात्मक ही रहेगा ठीक है तो यहाँ पर एक्स किगा दो, रीन, तीन, एक्स, धन, साथ यह जैसा है वैसा ही उतार दे अब यहाँ पर ध्यान दो इस कोश्टक के सामने में रीन है ठीक है? ऐसे इस हिती में जब आफ इस कोश्टक को हटाओगे तो जहां जहां रीन का चीन है वे वो सब धनात्मक हो जाएंगे अब देखते भई इस रीन का गुना, इस रीन के सात होगा तो क्या हो जाएगा धन हो जाएगा 3x गाद 2 रिन का गुना अगेन इस रिन के साथ होगा तो फिर से धन 4x रिन का गुना इस रिन के साथ होगा तो धन 2 इस टाइब से अपन को प्राफ्ट होगा फिर इसके बाद यहाँ पर बराबर का छिन लगाएंगे अब जो सजाती पद है उसको पास पास लाएंगे ठीक है एकस की घाद दो इसका सजाती पद है तीन एकस की घाद दो रिन तीन एकस इसका सजाती पद है धन चार एकस उसके बाद धन साथ धन दो सजाती पदो को एक साथ रखेंगे ठीक है जैसे ये सजातिपद है ये सजातिपद है ठीक है अब यहाँ पर ध्यान दो ये वाला धनात्मक है ये भी धनात्मक है धन धन आपस जोड़ के धन हो जाते है ठीक है तो एक सगात दो धन तीन एक सगात दो मिल के कितना हो जाएंगे चार एक सगात दो दोनों धनात्मक है इसल प्रक्रिया होती है और संख्यात्मक दिश्टी से जो बड़ा दिख रहा है उसमें से छोटे वाले को घटा देना है यहाँ पर चार में से तीन को घटाएंगे तो कितना आएगा एक आएगा एक को लिखने की जोरत नहीं परती डारेक्षम एक्स लिखेंगे और चुकि जो ब और इस तरीके से यहाँ पर आंसर कम्प्लीट हो जाता है चलिए अब हम देखते हैं दूसरा का एफ वाला को ओकी हर लिखेंगे डेस करेंगे जो पहला वाला वेंजक है उसको सिम्पली इस तरीके से लिख लो कोश्टाग में रखो फिर उसके वार रिन का चिन लगाओ सेक सेकन वाला जो वेंजक दिया है उसको जियों कत्यों उतार तो भाई है यहाँ पर बराबर कचिन लगाएंगे है ना और अब इसको सॉल्ट करेंगे तो पहला वाला कोश्टाग को जब हटाओगे तो यहाँ पर यह जैसा है वैसा ही आपको मिल जाएगा क्योंकि इस सुल्ट करेंगे दिया सवर्चिन लेकिन इस कोश्टक को हटाओगे तो यहाँ पर क्या है रिन का चीन सबसे कहा है इस रिन पांच वाय रिन का गुना इस रिन के साथ होगा तो धन एक्स रिन का गुना इस रिन के साथ होगा तो धन थ्री छेट यहां तक क्लियर एक्स धन एक्स ये वाला और ये वाला सजाती पर है तो साथ साथ रख ले फिर उसके बाद रिन तीन वाय रीन 5 पर फिर उसके बाद धन 3 जेट ओके यहां तक clear X और यह वाला X दोनों कैसे हैं धन आत्मक है यहां पर धन का चिन नहीं है लेकिन रीन का चिन भी नहीं है ठीक है तो जब रीन का चिन नहीं रहता तो उसको धन माना जाता है तो धन धन आपस वे जूड़के धन हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा ये 2x हो जाएगा ठीक है यहाँ पर ध्यान दो ये वाला पद और ये वाला पद दोनों कैसे हैं रिनात्मत हैं कैसे हैं रिनात्मत रिन और रिन आपस वे जूड़ते हैं रिन और रिन रहेंगे, दोनों रिन रहेंगे, तो रहेंगे, लेकिन आंसर आपको रिनात्मत प्राप्त होगा, ठीक है, तो ये दोनों रहेंगे, लेकिन आंसर कैसा प्राप्त होगा, रिनात्मत 3 और 5 आपस जोड़के 8 Y, रिन 3 Y, रिन 5 Y, आपस जोड़के रिन 8 Y, ऐसा होत फिर उसके बाद धन 3,8 इस तरीके से हमारा आंसर कम्प्लीट होता है अब हम देखते हैं इस वीडियो का आखरी प्रस्ना दूसरा का जीवाला ठीक है तो हर लिखोगे, डेस करोगे और यह जो पहला वेंजक है जैसा दिया है वैसा ही सेम टो सेम उतारो और इसको कोश्टक मे रखने हो यदि आप पहला वाला जो वेंजक है उसको कोश्टक में नहीं रखते हो तो भी काम चल जाता है लेकिन यदि कोश्टक रखते है तो आपनको पता है कि इतने में से बाकी को घटाना है ठीक है तो इस कारण से यदि कोश्टक रखते हैं तो ज़्यादा अच्छ है सेकन वाला को जब आप लिखोगे चूकि यहाँ पर घटाने की प्रक्रिया है आपको कोश्टक रखना जरूरी है कमपल सरी है ठीक है? तो कोश्टक जरूर रखने 3AB धन 2A रिन 3P ठीक है? तो इस तरीके से अपन क्या करेंगे? इसको उतार लेंगे फिर इसके गाद यहाँ पर बराबर कचिन लगाओगे ठीक है? कई बच्चे नहीं यार बड़ा कंफ्यूज आइटम रहते है वो इस चिन में इस चिन में इस चिन में इस चिन में अंतर नहीं समझते हैं कहीं भी कुछ भी लगा रहे थे है ना तो जब आप लोग मेरे द्वारा यहाँ पर पढ़ रहे हो तो जहाँ पर मैं बराबर कचीन लगा रहा हूँ वहाँ पर बराबर ही लगाओ जहाँ पर रिन लगा रहे हैं तो रिन लगाओ हो तो डेस लगाओ है नहीं पर यह वाला तिर लगाने बर तो यह तिर लगाओ अलगर्श के मान को नीचे लिखते जा रहे हैं तो हम भराबर कचिन लगाते हैं लेकिन जब कोई समीकरन होता है जिसे दो पक्ष होता है और उसमें आपस्वे क्रिया होती है तो हम निर्देशित करता का चिन लगाते हैं यहाँ पर हल के बाद हम डेश का चिन लगाते हैं है ना तो इन सब चीजों को ना याद रखना चीए ठीक है कुछ भी कहीं भी उल्टा उल्टा चिन को नहीं लगा देना है ठीक है ना अब यहाँ पर क्या करोगे कोश्टक को हटाओ कोश्टक को हटाओगे तो यह एक स्वाई रिन पांच ए रिन नौ भी पहला वाला के चिन्हों में कोई परवर्दन नहीं होगा फिर सेकन वाला कोश्टक को हटाओगे तो इस रिन के कारण यह वाला जो पहला पत है जो पहले कैसा है धनात्मक है वो जगा रिन 3A B रिन का गुना इस धन के साथ होगा तो ये भी रिन 2A रिन का गुना इस रिन के साथ होगा तो धन 3B ओके यहां तक clear हो गया अब हम क्या करेंगे सजाती पदों को 7-7 रखेंगे तो सुरू में यहां पर X, Y, यहां पर कहीं पर भी X, Y नहीं है तो इसको ऐसे ही रहने दो उसके बार rin 5-a आगे बढ़ेंगे तो देखेंगे यहाँ पर rin 2-a है तो उसको यहाँ पर हम ला लेंगे फिर उसको बार rin 9-b आगे बढ़ोगे यहाँ पर आपको में देखान 3-b अब क्या बज़ गया रिन 3-a-b तो उसको भी हम यहाँ पर लिख लेते हैं इस तरीके से ठीक है clear एक स्वाय का कोई सजाती पर नहीं है तो यह जो करते हो नीचे आ जाएगा अब यहाँ पर ध्यान दो यह रिनात्मक है यह भी रिनात्मक है रिन और रिन आपस जूड़के रिन ही होता है ठीक है तो आपर रिन का चीन आएगा है ना और मैंने बोला कि जब दोनों रिनात्मक है तो जूड़ेगा ठीक है तो पांच और दो आपस जूड़ेंगे कि तो जाएगा साथ ए ठीक है अब यहाँ पर देखते है एक रिन में हैं एक धन में एक रीन और एक धन रहेगा तो घटाने की प्रक्रिया होगी किसकी प्रक्रिया होगी घटाने की संख्यात्मक दिश्टी से जो बड़ी दिख रही है जैसे यहाँ पर नौ बड़ा दिख रहा है और तिन के हैं छोटा दिख रहा है थीक है, तो अपर 9 में से 3 को घटा देंगे, तो कितना जाएगा 6 B, लेकिन क्यू की बड़ी संख्या रिनात्मक है, इस लिए हाँ पर रीन आएगा, ठीक है? बड़ी संख्या के सामने में जो चीनिए जैसे बड़ी संख्या धनात्मक है तो धन आएगा बड़ी संख्य रिनात्म के तो रिनाएगा ठीक है कब जबाब भटाओगे है ना उसके वार रिन 3AB रिन 3AB तो इस तरीके से हमारा ये वाला आंसर भी कम्प्लीट होता है इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं ने इस वीडियो में तब तक चैनल के साथ बने रहे हैं च हैं रब किसी तरीके से चीज़ों समझ नहीं आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हो यदि आप उस चीज़े पसंद आ रही है समझ आ रही है तो आप उसमें कमेंट भी कर सकते हो चलो मिलते हैं ने इस वीडियो में ओके भाए